अलो दोस्तों कैसे हैं आप सो आप सबको बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल हैपी जमाल पर अज हम पढ़ने वाले बहुत ही बेतरियन टॉपिक डाइरेक्शन के बारे पढ़ने वाले हैं आपको 12 टॉपिक हम सिर्फ एक ट्रिक में पढ़ने वाले हैं आपक इन सारे चीजों को हम सिर्फ और सिर्फ एक ट्रीक से समझने वाले और वो ट्रीक क्या है बस आपको यहां पर देखना है कुछ इस पॉइंट है उस पॉइंट को हम बताने वाले उस पॉइंट को आपको सिर्फ माइंड में रखना है बाकि आपको खुद बाख खुद आपको बन जाएगा आईए सबसे पहले डायरेक्शन जो है कि यह जो जिसा है यह चार भाग में डिवाइड कर देलते हैं ठीक है आप इस तरह से जिए खड़ा हो जाया है हना जो आपको जो बायान हाथ होता है और आपको वेश्ट की ऊर होता है और आपको जब भी डिरेक्शन लिखना जिस भी तरह का equation direction आप बना रहा है, आपको direction इसे वेग में लिखना है, right तब आपको लिखना है East, हाथ के तरह अपको vests, उपर नर्थ, नीचे आपको veer South लिखना है, कि याँ इते हैं कोई भी confusion नहीं होना चाहिए, बस, जब वियों होगा, तो East, West, North तरह को South होना है, और एक बात आपको यहां पर थोड़ा से याद रख लेना है कि जब भी होगा तो इसको एक मायम रख लिए जब भी आपको यह लिखना हो इसको जब भी लिखे तो इस तरह से लिखिए कि अपको जब भी इससे बड़ा बड़ा कोशन आप सोल्ट करेंगे आपको डिरेक्शन घुमा के देता है तो वहां पर इस बात के यहाद रखते हैं तो आपको वहां पर दिक्कत आपको नहीं आने वाला है ठीक है कि लिए अब दूसरा क्या होता है कि जो पूरा गोले गोले जाकरिती होता है ठीक हम पूरा गोल ये थी घहरा बना दे त Roughki इपया पता है ये वाला भाग ये भाग आपको यह भाग आपको यह है यहाँ तक आपको कोए दिक्कत नहीं देख करने साथ कि दो अज ऑच के बीचए को हम सब करते हैं, इस जो दोनों की बीच की दूरी होता है, उसे हम सब करते हैं, जो आपको इस topic वे पढ़ना भी है आपको सब डियरेक्शन, इसके बारे में आपको QC escuch बहुत जादा पूछा जाता है, ठीक है? तो याद रखना है दो अज के बीच की जो दूरी होती है, उसे आपको सब देरेक्षिन का आता है यहां भी सब डेरेक्षिन यहां भी आपको सब डेरेक्षिन हो जाता है कि यहां तक आपको कोई दीकत नहीं होने वाला करें क्वेरेक्शन रखना है इसके लाबा कहीं आगे यादा रखना है लुपारओ नीचे के और आपको सौथ को और यहाँ ब्याद रखना है। आपको राइट यानि आपको दाया हाथ की तरह आपको समझना है राइट यानि आपको दाया हाथ यह हम बोलते हैं आपको लिफ्ट यानि आपको बाया हाथ यानि जब भी आपको पोस्टान मेंट कहें राइट गुमना है तो राइट होता है आपको क्लॉक वाइज कि एक थिंति काई मतलब क्या टे का ये घड़ी घंटिक है है तो ये इस डियरेक्शन PROK डेखिस ऐस आपको आंट इस पोहेस आपको खुयंग है कि यह शुर्ष这 से इस डियरेक्शन ना चल कर आ है इस ड्यॅज़ शब discounts पे या आटी कॉल्प आध्या अगला पॉउट्समज़ते हैं क्या है इदे आपसे बोलते है राइ्ट है राइट आपको येक्ट में देखना है कि मैं यानि-इस इद задач ये आपसे कहें लेफ्ट कि आपको वेस्ट होने वाला है और आपसे कहें नॉर्थ की और देखना है तो आपको क्या कहना पड़ेगा अपर अपर बोलेंगा तो आपको नॉर्थ मेर देखना है इदि एपसे बोलता है डूम यादि आपको नीचे की और तो आपको 100 ठीक है इस बात को भी याद आखना के लिए अगला देखते हैं दूसरा आपको क्या बता है कि दो अच दो अच के बीच की जो दूरी होता है उसे आपको सब डारेक्शन काते हैं तो बस अगला पांट हमारा यह है कि दो अच की जो बीच की दूरी है उसे आपको सब डारेक्शन काते हैं ठीक है उसमें क्या है यह आपसे बोलता है लिफ्ट और एक बार बोलता आपको right यदि आपसे बोलता है कुस्टन में एक बार left और एक बार right तो ये जाकर को हो जाता आपको same direction आप कहेंगा ऐसा नहीं से हुआ तो देखिए बांते हैं कोई भी आपको ये direction ठीक है यदि हम चल रहा है इस points आपने चलना साथ किया ऊपर की ओर चल रहा है ठीक है नौर्थ को चल रहा है इंदि हमसे बोलेगा कि left घुमिये ठीक है तो हम जब उपर की ओर चल रहा है तो हमारा दाया हाथ इधर यानि right और left कहेगा ताब को इधर गुमना तो हो नहीं आपको सेम डिरेक्शन इन्दी एक बार बोलता है left और एक बार बोला right तो हमारा दाया होगा यानि पहले भी हम उत्तर के ओर जा रहा है अब यहां कहां जाय आपको उत्तर के ओर जा रहे है यानि क्या हुआ लेफ्ट पलस right आपको क्या होगा तापको या इसको इस परकार सका सकते हैं कि right, right plus left भी आपको क्या हो जाएगा आपको same direction होगा जैसे हो गया, दूसरा क्या बोलता है, right plus आपको lift, तो right और left देते हैं, मालिके हम जा रहें north के और, हमसे एक और बोलता है right घुमी है, तो right घुमी काने का मतलब क्या, कि इस तरफ भूण जाना है, ठीक है, एक बार right, फिर से बोलता है एक बार left घुमी है, तो फिर चब हम इधर के और जा रहे हैं, तो हमारा right यहां है, और left हमारा आपको किस डिरेक्शन में, तो फिर भी क्या है तो आपको same direction, यानि हम पहले भी उत्तर के और जा रहा थे, अब भी हम उत्तर के और चल रहे हैं, clear, तो left plus right आपको same direction, या right plus left आपको same direction होगा, clear, अगला, यदि आपसे बोले हैं कि left, left घुमी है, यह आपको 90 degree सीधा को घुम जाना, क्या हो रहा है, इससे हमने यहां से गय, ठीक है, उत्तर क्यों जा रहे हैं, हमसे बोला कि right घुमी है, तो right घुमी है, सीधा हमने घुमी है यह कितना BREAK का को सीधा चुन बना ती है, हमने सिधा को 90 degree का को जब आपसे बोलेगा है कि left घुमी है, यह आपको right घुमी है, तो क्या हो 60 degree, यह बोले एक बार left घुमी है, तो 9, 9, 180 degree भुम जाना है, जहां से बोलेगा कि तीन बार left घुमी है, आपको 270 degree घुम जाना है, यह आपसे बोलें कि एक कर्कींच का यहां सर्फ भीज़या जिया नि कि यहां से चलिक हो थे ही यहां को पुहुत ऑपनेसे प्रेंवे हो था में एड़ी इसपे eaten होता है मिला ना कि उसे और होबाने या पी तीन आपको state निढि़ी शल्य हमें हिए आप से बोलता है है कि लेफ्ट भूमी है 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 कि अभी हम बताएं कि लेफ्ट याणि हो यह पको आपको कि इदर कर चलता है तापको उल्टाइग क्लोग में चलता है ज़िए आप से बोलता है कि राट गुमिए तापको क्लोग क्लोग वाइस चलना है धीग है चलिए चोथा प्रइंट को समाझ सकते हैं धेए धीड की है में आर्फ खुकस वाली प्रइंट को यही क्या मोलता है कि जो भी फněरिए उसका जो भी रिर 토année होt धुश्जिटेद में द॑ उसको आपको पकड़के रखता है है और नहीं आधार है तो या तो उसे अंडरलेट कर देते हैं या फिर उसे कहीं पर लिक करके आपको को पूछन को सोल करते हैं ठीक है तो पाइंट चाहू था आपको यह था आपको पाउच किया है आपको वहाँ पर पला साइंच देखर के यहां साथ को डाइरेक्शन का आपको आउंसर निकाल घर का आपको देना है आपको परच्जाएं बनेगा लेकि जब परच्छाएं ने जब बनेगा आपको पूरा और चलते हैं कोसन को मुण टइप 20 देdockने वाले ताकि आपको बनाने में आसान हो इसमें क्या है को पहला कोसन क्या बोलता है कि रोहन अपने अस्कूल जानने के क्रम मे चार किलोमेटर पूरा की ओर जाता है और उसके बाद बायं मुढ़कर तीन किलोमेटर उता की ओर जाता है नहीं रहाँ जीसे आमने आपको बताया था कुछ नहीं सीधा आपको एक डाइरेक्शन का आपको सायंखिस देना है अपसे क्या बोलता है रोहन अपने अस्कूल जानने के क्राव में चार किलोमेटर पूरा के और जाता है हमने माले की रोहन जो है सोहन है उसका जो घर है वो आपको यहाँ पे यहाँ से बोलता है कि चार किलोमेटर पूरा के और जाता है तो पूरा तो हमारे इधर और जाता है इस को जाता है बानगे, 4 km यहाँ से आपको यहाँ तक की दूरी, थीक है, यहाँ से आपको चलना इस्टार्ट किया है, यहाँ तक आपको 4 km पुरा कंद उखेंगे, उसके बाद बैं मुढ़ता है, उसके बाद बाय मुढ़कर, अब बतेंगे कि जब इधर की और जा रहा है इसका दाया इस तरफ है और बाया आपको इस तरफ है तो मतलए कि बाया मुड़कर तो बाया मुड़कर वह आपको तीन किलोमेटर चलता है ठीक है बाया मुड़कर तीन किलोमेटर उत्तर की और जाता है ठीक है बस आपको यहीं और इसने आपको कोसंद दिया हुआ है ठीक है पहले देखें कि यहां से यहां तक गया तो आपको तीन किलोमेटर गया तो इसने टोटल दूरी कितना किलोमेटर तै किया कि वह अपने घर से किस दिशा में है तो यहीपने कि एक पलाश साइन दिया ठीक है वह अपने घर से किस दिशा में हैं है कहां जा रहा है इस वाले आपको दिशा में जा रहा है और यह दिशा क्या होता है हमें पाता है कि उपर आपको नौर्थ होगा इधर आपको इस्थ होगा इधर आपको सौर्थ होगा इधर आपको बेश्ट होगा मतले किस दिशा में आपको नौर्थ आपको इस जितना में आ प्णेट के लिए जाँ से उसके असमें को घर की उसके सोबरbung यहां पे अपको इस्ट आप हमें लिखेना आपको सौ और आपको वेष्ट लिख सकते लेकिन जादा तरह आपको इस तरह बिलेगा सो थर आपको घ्राइब को ज्यादा मिलता है इस तरह से सकते हैं वेस्ट वर आपको सौद में लेख सकते हैं तो अगला कोशन बोलता है कि तैय की गई सबसे नियुन्तम दूरी तो चोथे यह बोलता है इसी वे मेंना है यहां से गए आपको 4 किलोमेटर उपर गए आपको 3 किलोमेटर यहां पर उसका अस्कुल होगे यहां पर आपको इसका सबसे कम दूरी तो सबसे कम दूरी क्या होता है सिधा सिधी सबसे कम दूरी तो यह हुआ ना सिधा सिधी यानि इस वे में एधी रोड होता तो रोहन क्या इस वे में ऐसे जाता नहीं वो सिधा सिधा को चला जाता तो इसका दूरी क्या आपकर नहीं बहुत ही कम होगा तो कि यह क्या है को भूं यह निनकाल देना है कि लूं अधार और कर्ण यहां पे होता है परपेंडी कूलर स्कॉर पलस बेस स्कॉर बराबर है क्लिए हमें यह दोनों पड़ता है कि यह चार हरी आपको यह वह अन्सर बुछेगा अपको स्कॉचन पूचन ने वाला है कुछ ञाइसे जैसे कोशन बोलेगा वैसे आपको जाना है यह जैदि वो आंक पाइंट से पूछेगा तो स्टाटी क्पाइंट से किलियर क्रेया चटरीन केट्रिना किसी अस्थान से चलना शुरुकी और 12 किलोमेटर उत्तर की ओर गई वह 90 डिग्री बाय गुमी और थोड़ी दूर चल कर रुक गई वह आरंबिक अस्थान और अंतिम इस्थिती की बीच की दूरी 13 किलोमेटर है तो वह उत्तर से गुमने के बाद कितनी दूर चली ठिले une pause चलन से ऑस्थान से चलना सुरुकी ठीक किसी वी अस्थान से माल लिए जिसाघ्र याहा सबकaphor म्हारा अस्थान सुरुक Inter Castle को गेकी है और 12 किलोमेटर उत्तर क्यों गई है डिर वह बारा किलोमेटर शेची बाय घूब तो 90 degree बाएं कहा है मतलों क्या आपको left सीधा सीधे ओंगे आपको left गुमें 90 degree बाएं घुमें और थोड़ी दूर चल कर रुख गई थोड़ी दूर चली और यहां पर आतों माल लेजिए यहां पर आपको रुख जाती है आरंबिक अस्थान और अंतीमि दूरी है आपको तेरा किलो मिटर कि ए थीक है तो वहार उत्तर से घूमने के बाग यतिनी दूर चलूए भूताहे कि उत्तर से घूमी इस वाले सुरे घूमी तो वह कितना दूर चल करके रूखी मतलब इसका आपको मान निकालना ते paling सामें किया丽nya कि बड़ी को करन होता है कि वह कि iş na करन स्कुऊर बराबर लग स्कुऊर पलासjin को अधार स्कुऊर questo यानि Webb को पता है ही एकवादा अगि याध एकषपार प्लासो व कद्आया की तरफ जोड एह प्लम है सब्सक्राइब यानि वह उत्तर से जब वह मुड़ी लेफ्ट मुड़ी तो वह पांच किलो मुटर चल करके वह क्या कर दिए आपको वह ग्लूग जाती है कि लिए अगला कोशन बोलता है कि सीता बजार समीती से मुसलम पूर हाट जाने के करम में एक बार लेफ्ट दो बार राइट तीन बार लेफ्ट दो बार राइट अंतर एक बार लेफ्ट गुंती है यदि अब उसका फेस नौर्थ में है तो पराम में उसका फेस किस दिशा में रहा होगा तो कुछ नहीं करना है आपको हम बताये थे कि लेफ्ट और राइट आपको क्या हो आपको सेम डाइजेक्शन हो जाता है तो बस उसी कारम ने यहाँ पर इस्तमाल करने वाले है बोला कि सिता बजा समीति से मुसलम पुरहार जाने के करम में एक बार लिफ्ट तो हमने बस यहाँ पर लिख लेना एक बार आपको लिफ्ट दो बार आपको राइट तो बस हमने यहाँ पर लिख दिया आपको दो बार आपको राइट तीन बार लिफ्ट तीन बार आपको लिफ्ट दो बार right फिर समने लिख दें आपको दो बार right अनता एक बार left घुमती है अनता आपको एक बार आपको left घुमती है यदि अब उसका face north में यानि यतना घुमने के बाद जो उसका face जो है अपको north क्यों रहे यानि वो इस direction में अभी खड़ी यतना घुमने के बार ठीक है तो पर्राम में उसका face कि इस दिशा में दाहुगा हम देखी काकर नेला हमको पता है कि left और right क्या हो तब कुछ सेव डिरेक्शन दोनों को काड़ दी यानि भी left और right क्या आपको सेव डिरेक्शन दोनों को काड़ दी टो पहले उसका स्थिति कहा होगा देखें टो ङंखें ऑप इसका एख नहीं करना है यह तरह को सब्सक्रास की आशान दो बस आपको लिख लेना है लेफ्ट राइट सक्तिके लिख लेना है आपको पाता ह council पॉ सुछ सेव डालेक्स नहीं दोनों को काटकर अटा देना है और जो भी इस्थिति बच गया वो पूछ रहा वह कुछन किस आप सो डिसाइड करना कि यह किसके बारत दिया हो पर आमिक की स्थिति है या फिर आपको अंतिव इस्थिति है तो यहां पे दे रखा तो अंतिव इस्थिति पहले पूरब दिशा में जाता है, तथा दाएं मुड़ते हुए आगे बढ़ता है, उसके बाद वहा दाएं मुड़कर अस्कूल सक जाता है, तथा पुना दाएं मुड़कर आगे बढ़ता है, तो अब वहा किस दिशा में जा रहा है, कि लिए कुछ निए, काफी सिंपल है प्राइप निर्फपार्व मोहल लिए जाता है। उसके बाद दायं मुढकर और स्कूल तक च्ला आपको आपको आशके चला को अपको कुणा mm बम कर आगेबढ़ता है तो अब वा और सरू हम यहां यहां पर जा रच के उपर हमारा क्या होता हो अब हम कहा सकते हैं तो आपको नौर्थ की ओर जा रहा है, के लियर, अब हम टैप 2 को देखने वाले, इसमें थोड़ा सा कुसन का लेवल आपको बढ़ने वाला है, इसमें क्या बोलता है, कि एक आदमी का मूँ पसीम की ओर है, वहाँ पैंताली डिग्री दच्छिना वर्थ, दच्छिना वर्थ तो अब उसका मूँ किस दिशा में होगा, के लिए, कुछ नहीं करना है, जब भी इस तरह के कोसन आए, तो आपको लिखना आपको लेफ्ट और आपको राइट, यानि दच्छिना वर्थ, लेफ्ट यानि आपको बाम वर्थ, क्या बोलता है, कि एक आदमी का मूँ पसीम क पसीम के ओर है, वहाँ पैंतालीष डिगरी दच्छिना वर्थ, तो राइट के हैंड में आपको लिख देना, तथा फिर 180 डिगरी दच्छिना वर्थ, फिर से गुमता है, तथा उसके बाद 270 डिगरी, बाम वर्थ, यानि फिर सापको लेफ्ट में, आपको 270 डिगरी फिर स तो आपको लिफ्ट घुमता है तो उसको सत्तर डिग्रे तीलिया जिसन घुमता है तब उसका मूँ कीस दिन सान होगा तो जब इस तरह कोशन बस कुछ नहीं करना है राइड वाले को जोड़ दिए पांच आठ चर बारा और एक एक अपको दू यहां पर आपको हो जाता है द तो जब उसका मूँ कीस दिसाबल होगा यानि उससे क्या करना है 55 डिग्रे उसको लेफ्ट घुमना पड़ेगा तो जब वह इस दिसा में है 45 डिफ्ट घुमेंगा यानि आपको एंटी करव घुमें तो कहां चलाएगा वह आपको इस डिरेक्शन में आपको चला आएगा हम पाता है कि यह आपको वेश्ट होने वाला को वह होने वाला कर्या कि जब भी इस तरह को सना आय तो बस इस वह होना है कि पहले क्या सब्सका और पसका आपको 25 डचक डूस्त घुमता है थिक तो यहां सब्सक्रेंगोर्ण धियाओं के चकला च्जाम वह गूटा jug जलाएगा वह आपको यहां चलाएं फिर से बहुता है कि 160 डिग्री नवर्ट तो आपको इस पाइट पर चलाएं प्र होता है कि नबे डिग्री बचा हुआ है यहां से यह 90 घर में चलाया वो आपको इस गरमेंट चलाया और इस गर के आपको सौथर आपको विफ जो आपको यहां पर दीख रहा है तो दो तरीक के साम इसको समय दीए है यह आपको लिफ रैट करके बना सकते या सीधा आप डैयेक्षन पर लेफ्ट गुमने के बाद 90 डिग्री राइट गुमता है अंता 90 डिग्री लेफ्ट गुमने के बाद आपको लेट घुमने के बाद 90 डिग्री आपको राट घुमता है वहां से 135 डिग्री लेफट घुमने के बाद अन्ता 90 डिग्री लेफ्ट घुमने के बाद 135 डिग्री राइट घुमता है इदे आराम में उसका फेस्ट नौड की हो रहा है तब काउट हम देखें क्या करना है सब को जोड़ देना होता है क्या होता है कि यहां से करने वाला है कि 90 लेफ्ट गुमा और 90 डिग्री लेफ्ट और 90 डिग्री आपको राइट है यानि पहले उसका इस्थिती आपको यहां है नौर्थ क्यों रहा है तो अब इतना घूमने के बाद इसका फेस्ट का और हम देखरें कि पैंताले डिग्री का है उसको राइट गूमना है जब यह पैंताले डिग्री राइट गूमें तो कहां चलाएगा वह आपको इस डिर अन्सर क्या हो जाए लिए अवको टैट्टी में चल रहे है कि इसमें क्या कहता है तो दोड़ जो आपको उत्तर हो जाए तो पच्छिम दिसा की क्या है को नहीं करना है बस आपको यहीं के लगा आमने बताया था कि आपको याद रखना है अब आपसे क्या बोलता है एदी पूरब दिसा दच्छिन पच्छिन हो जाए क्या पूरब यानि आपको इस्थ हो जाए आपको बताया थे कि जब यह ची पता चल गया तो बस इससे आपको क्लॉब वज़ आपको रोटेंट कर देना है क्या जा जीन दिसा और दच्छिन पूरब दिसा उत्तर हो जाए तो पच्छिन दिसा कि क्या इस्तिति होगी पछीन दिशा की क्या स्थितीरी यह बना जो इसकी क्या स्थित्रन के आजेट होगी दनी क्याँ और कि लिए पत्ना से गया 40 किलोमेटर इस्ट में है, पटना से गया 40 किलोमेटर इस्ट में है, सराय से हाजीपूर 9 किलोमेटर वेस्ट में है, आरा से दानापूर 11 किलोमेटर इस्ट में है, गया से सराय 8 किलोमेटर सौथ में है, पटना से आरा 12 किलोमेटर नॉर्ट में है, तो कोशन पुछ रहा है, एक व्यक्ति हाजीपूर से सराय होते हुए गया जाता है गया से पटना होते हुए आरा जाता है और पुना पटना लॉट आता है तो इस दोरान उसने कुल कितनी दूरी यह तैगी क्लियर चलिए पर यहां पर लिकिन आप काम बताया थे हैं कि जो आश्टेटमेंट होता है वो भ पढ़ने वाद है पटना से घया 40 km ए हमें पटना से नंधशन 29 К Ng वेष्ट में ससराय से हाजी पूर 9 km में मे視 बोड़ाइ मों अर्ज आपको लिखे लिना तो संसे पोलिए मैं कि मैं खृशे कर राय तो नहीं कर रहा फिर से लिख लेंगे आरा से दानापूर 11 पूर 11 stmail लिख लिया गया से तो سराय आट किलोमेटर आपको अध्यास हमने शुक्नास भ्स्तल्ट के अफमेरफ को आपको आपको सुट है सब्सक्राइब निछे करते हैं इसको आपकोब्षा आप पच्छी पर्णुने क्या को पच्छी में सब्सक्राइब सब्सक्राइब अभी राजित counterparts कि आरा से दानापूर जो है 11 किलोमेटर पसी में तो आरा से दानापूर 11 किलोमेटर आपको पसी में अब को करती है ठीक है अब आपसे कोसान पूछ रहा है कि यह वैकिती हाजीपूर से सराय होते हुए हाजिपूर से सराय होते हैं, यहां से यहां गया तो कितना दूरी तैय किया, आगे, सराय होते हुए गया जाता है, यहां से यहां दूरी गया तो कितना दूरी किया होगा, आड़े किलोमेटर तैय क्या होगा, आगे, गया से पतना होते हुए, अब गया से पतना जाएगा तो चालिस किरुमेट्स तो तैकर नहीं करना है इसको घ्यास आपको पटना होते हुए आरा जाता है तो इस दोरां कुछ ने दूरी तैकि बस आपको जोड़े रहा है ठीक है परवच्चोभीस अट्रवाबत तीस एक तालीस और आपको 81 किलोमेटर अपका आंसर हो किलियर इसने जो टूटल दूरी तेह किया हुआ आपको 81 किलोमेटर अपको दूरी तेह किया किलियर चलिए अब यहां पर मिस्लिनेस देखने वाले कि इपके पूरभ है यह यहां कि इपके पूरभ है तो आपको यहां आपको एफ है देखा कि आपको नौर्थ नीज आपको इस नौर्थ रहें इसका जो आंसर होने वाला आपको नौर्थ रहें इसलिए अगले कोशन क्या करता है बुलता है यती नौ बज करके 30 मिनट हो रहे हैं मिनट का सुई सौध की और है तो जो आवर की सुई है वो आपको किस डाइलेक्शन होगा तो बस कुछ नहीं करना है घड़ी के बारे बोलना है पस आपको एक घड़ी बना देना है उपर बा बड़ा वाला जो इसलिए वो तो छेपे होगा ठीक है लेकिन जो आवर वाला सुई हो वो नौ से आगे निकल के इसके बीच में चला गया हो यानि वो इस डाइरेक्शन में होगा ठीक है अब आगे बोलता है कि जो मिनट वाली सुई है वो सौध की और है यहां को सौध की यहां को यहां पर आपको वेश्ट की और आने वाला है तो यहां को यहां पर आपको अपको क्राइब आपको क्मेंट कर सकते उसका आपको आंसर दे दिया जाएगा और एक आपको नोटिस यह है कि जैसे हमारा 1000 सब्सक्राइब पहुंचेगा हम आपको लाइक वीडियो आपको आपको स्टार्ट कर देंगे ठीक है यह भी तो आपको रिकॉटेट दिया जाता है इसे बहुत सी चीज़े आपको छूड भी जाती है जो आपको समझ में नहीं आता होगा तो जब को हम लाइक वीडियो पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको फिनिक आउप कोष्ट है ना को भी आपको उसके लिए चार्ट देना नहीं होगा आपको यूटूब बे लाइक वीडियो आपको पढ़ाने वाले है ठीक है तो ज़्यादा ज़्यादा इस वीडियो को सेर कीजे और आवारे वीडियो को लाइक सेर एंड सब्स्राइब कर दिए थैंक्यू